नमस्कार, nagpur HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं nagpur की विविध हलचल पर।
दीपस्तंभ फाउंडेशन एवं पतंजलि महिला योग ग्रुप nagpur द्वारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की संकल्पना से भारत के अमृत महोत्सव के उपलक्ष्य में पचहत्तर हजार करोड़ सूर्य नमस्कार अभियान में हिस्सा लिया और महिलाओं के हल्दी कुमकुम के कार्यक्रम का आयोजन दीपस्तंभ फाउंडेशन की अध्यक्षा वैशाली सुधाकर कोहले एवं योग शिक्षिका विद्या कपूर ने किया। पतंजलि महिला योग ग्रुप की जिला प्रभारी उर्मिला जुवरकर ने योग के विषय पर विशेष मार्गदर्शन किया। इस कार्यक्रम को सफल बनाने हेतु शोभा आसरे, विद्या खड़से, माया नागदेवे, नविता ढवले, माया देवयानी कोल्ले, राजश्री खड़तकर, संध्या गुड़घे, अर्चना कटकवार, शालिनी, मीनाक्षी निखारे, प्रवीणा ठाकरे, ज्योति नवले, लता पेठे, ज्योति वानखेड़े, रेखा मेश्राम, नंदा मोजे, सरोज सुखदेवे, अश्विनी ठाकरे, नीता, प्रीति जांभुलकर, निकिता डोलस, सरोज सुखदेव, कल्पना कोतेवार, कीर्ति लाखे, कल्पना पावड़े, सुनंदा शाहकार, भारती उबाले, संगीता डवरे, स्मिता वड्यालकर, शीतल गोपावार, अर्चना कोहले, प्रतिभा चव्हाण, उज्ज्वला ढेगे, दीपाली लाखे, मीना गायकवाड़, संगीता जिचकार, मंगला चौधरी, सुनीता भांडवलावार, माधुरी डफरे, पुष्पा चाफले, अंजलि व्यास आदि ने परिश्रम किया। सरस्वती माता का पूजन शाला की संचालिका चेतना टांक व ललिता टांक ने किया। कक्षा नौवीं व दसवीं के विद्यार्थियों ने सरस्वती माता को पुष्प अर्पण कर आशीर्वाद लिया। शाला की मुख्य अध्यापिका मंजीरी जोशी ने विद्यार्थियों को बसंत पंचमी में सरस्वती पूजन के महत्व पर प्रकाश डाला। शाला की संचालिका ने बच्चों को दुआएं दी कि ज्ञान और विद्या की देवी सरस्वती माता की ओर से आपको सदैव उत्तम ज्ञान प्राप्त हो। अंत में महाप्रसाद का वितरित कर कार्यक्रम संपन्न हुआ। श्री दिगंबर जैन महासमिति के राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर मणिंद्र जैन ने डॉक्टर ऋचा जैन के गत चार वर्षों के काम, समाज उत्थान, मुनि भक्ति एवं समाज के कल्याण हेतु कार्यों को मद्देनजर रखते हुए उन्हें राष्ट्रीय उपाध्यक्ष की जगह संपूर्ण भारत का राष्ट्रीय संयोजक पद पर नियुक्त किया है। श्री दिगंबर जैन महासमिति देश के पंद्रह राज्यों में कार्यरत है। महिलाओं का उत्थान, तीर्थ यात्रा, समाज सेवा, रोजगार सृजन आदि कार्य संस्था द्वारा किए जाते हैं। इस संस्था के राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर मणिंद्र जैन समाज एवं संस्था को हमेशा नई ऊंचाइयां देने में प्रयासरत रहते हैं। कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान भी उनके द्वारा संपूर्ण भारत में हजारों परिवारों को सहयोग प्रदान किया गया। समाज तथा संस्था से जुड़े सभी मुद्दों पर कार्य करते हुए जरूरत पड़ने पर उन्होंने मिनिस्टर, जनप्रतिनिधि एवं जिलाधिकारियों से बात करके मदद मांगी, जिसके पश्चात इन समस्याओं को सुलझाया गया। साथ ही हथकरघा फैशन शो, पारस चैनल पर क्षमावाणी पर्व आदि सभी मुनि महाराज की कलश स्थापना से लेकर चातुर्मास एवं समाज के तमाम कार्यक्रमों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। समाज के कामकाज की व्यवस्था में सभी सदस्यों और पदाधिकारियों को उत्साहित करने में भी उनका महत्वपूर्ण योगदान रहा।
राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी द्वारा शहर अध्यक्ष दुनेश्वर पेठे के मार्गदर्शन में Nagpur शहर उपाध्यक्ष अश्विनी जैन जवेरी और पूर्व Nagpur अध्यक्ष गुलशन मुनियार के नेतृत्व में बढ़ती सड़क दुर्घटनाओं पर लगाम लगाने हेतु ज्ञापन सौंपा गया और मामला भी दर्ज किया गया। दरअसल Nagpur महानगर पालिका द्वारा संचालित स्टार बस की वजह से सड़कों पर दुर्घटना के मामले बढ़ते जा रहे हैं। मनपा एवं स्टार बस प्रशासन लोगों के जान से खिलवाड़ कर रही है और उन्हें जानो माल का नुकसान झेलना पड़ रहा है। शहर में कई जगहों पर सड़क बनाने में लापरवाही की जा रही है, जिसके कारण आम नागरिकों को काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। इसमें Nagpur महानगर पालिका और उसके परिवहन विभाग की लापरवाही साफ तौर पर नजर आ रही है। मनपा प्रशासन की आंखें खोलने और लगातार हो रही दुर्घटनाओं को रोकने हेतु स्टार बस प्रशासन के खिलाफ लकड़गंज पुलिस स्टेशन में मामला दर्ज किया गया है और Nagpur पुलिस के ट्रैफिक विभाग के मुख्यालय में भी लिखित रूप से सड़क दुर्घटनाओं पर लगाम लगाने हेतु ज्ञापन सौंपा गया। ज्ञापन सौंपते समय राकापा प्रतिनिधिमंडल में प्रभाग अध्यक्ष नीलेश बोरकर, पूर्व Nagpur उपाध्यक्ष सुनील आचार्य आदि कार्यकर्ता एवं पदाधिकारी उपस्थित थे। भारतीय जनता पार्टी अनुसूचित जाति मोर्चा और भाजपा उत्तर मंडल की ओर से उत्तर Nagpur Kamthi road T point पर आई रमाबाई आम्बेडकर का पुतला स्थापित करने की मांग को लेकर महापौर दयाशंकर तिवारी को ज्ञापन सौंपा गया। भारतीय जनता पार्टी अनुसूचित जाति मोर्चा के शहर उपाध्यक्ष अशोक डोंगरे के नेतृत्व में और भाजपा उत्तर मंडल उपाध्यक्ष संजय भगत, उत्तर मंडल अनुसूचित जाति मोर्चा संपर्क महामंत्री आनंद अंबादे, भाजपा वार्ड अध्यक्ष अजिंक्य सहारे की प्रमुख उपस्थिति में यह ज्ञापन महापौर तिवारी को सौंपा गया। रमाबाई आम्बेडकर ने अपने जीवन में अपार योगदान दिया। अपने संसार में गरीबी, लाचारी होने के बावजूद रमाबाई आम्बेडकर ने डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर को विदेश में उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए जाने की अनुमति दी। अगर रमाबाई आम्बेडकर ने बाबा साहेब को विदेश नहीं जाने दिया होता तो बाबा साहेब आम्बेडकर उच्च शिक्षा नहीं ले पाते और देश तथा समाज का उत्थान नहीं कर पाते। डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर के कार्य तो महान है, लेकिन उसी तरह रमाबाई आम्बेडकर के योगदान भी सराहनीय है। महापौर ने ज्ञापन स्वीकारते हुए कहा, इस मांग पर विचार किया जाएगा। प्रतिनिधिमंडल में विश्वास नगरारे समेत भारतीय जनता पार्टी अनुसूचित जाति मोर्चा के कई कार्यकर्ता मौजूद थे। खामला मुख्य बाजार क्षेत्र में साई बाबा स्कूल के समक्ष 10 दिवसीय स्वास्थ्य शिविर का शुभारंभ पूर्व पार्षद प्रकाश तोतवानी के हस्ते हुआ। शिविर में डॉक्टर सानवी शंभुवानी ने मरीजों का मार्गदर्शन किया। शिविर में न केवल मरीजों की स्वास्थ्य जांच किया जा रहा है, बल्कि दवाइयां भी निःशुल्क वितरित की जा रही है। इस अवसर पर न्यू पूज्य सिंधी पंचायत के अध्यक्ष परमानंद शंभुवानी, सिंध माता मंडल के अध्यक्ष नारायण भोजवानी, ओम प्रकाश वरदानी, गिंडल लालवानी, रोहित, करण कोरानी, साक्षी, स्नेहा, प्रतीक वाधवानी की मौजूदगी रही।
सूर्य नमस्कार योग का एक बहुत ही प्रभावी रूप है। सूर्य नमस्कार नाखूनों से लेकर बालों तक सभी अंगों की एक्सरसाइज करवाता है। अच्छे स्वास्थ्य के लिए नियमित रूप से योग करना बेहद ज़रूरी है। नियमित रूप से सूर्य नमस्कार करने से बीमारियां दूर होती है और तनाव कम करने में भी यह मददगार साबित हो सकती है। इसलिए जीवन में नियमित रूप से सूर्य नमस्कार करें, यह आह्वान महापौर दयाशंकर तिवारी ने किया। वे आज़ादी के अमृत महोत्सव के अवसर पर 75 करोड़ सूर्य नमस्कार अभियान के तहत आयोजित सूर्य नमस्कार कार्यक्रम को संबोधित कर रहे थे। इस अभियान में Nagpur मनपा का भी महत्वपूर्ण योगदान रहा है। मनपा के स्कूल वार्ड में विभिन्न कार्यक्रम के जरिए मनपा के शिक्षक, शिक्षिका और पदाधिकारियों ने 75 करोड़ सूर्य नमस्कार अभियान के तहत कुल मिलाकर 16,675 सूर्य नमस्कार का योगदान दिया है। शहर में सूर्य नमस्कार अभियान बुधवार को अंबाझरी तालाब के पास स्वामी विवेकानंद स्मारक परिसर में संपन्न हुआ। इस समय एनएमसी के 75 शिक्षक शिक्षिकाओं ने सूर्य नमस्कार किया। इस अवसर पर महापौर दयाशंकर तिवारी, खेल समिति के सभापति प्रमोद तभाने, शिक्षा समिति के सभापति दिलीप दिवे, खेल अधिकारी पीयूष अंबुलकर आदि मनपा पदाधिकारीगण उपस्थित थे। अजमेर शरीफ स्थित हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह में Nagpur के श्रद्धालुओं ने चादर चढ़ाई और देश में अमन व आवाम की सलामती के लिए दुआ मांगी। इस दौरान श्रद्धालुओं ने दरगाह परिसर में लोगों को प्रसाद स्वरूप मिठाई वितरित की। इस अवसर पर ऑरेंज सिटी वेलफेयर एसोसिएशन के अध्यक्ष जुल्फिकार अहमद शानू, हसन रजा चिश्ती, अहफाज पटेल, फैजान खान, मोहम्मद साबिर, सैयद इंजमाम, सैयद फैजान, मोहम्मद मुशर्रफ, बोनी, मोहम्मद शाहरुख, सैयद रिजवानुद्दीन, शोएब अहमद, सैयद सलाउद्दीन आदि श्रद्धालुगण उपस्थित थे। हाल ही में अरुणाचल प्रदेश में बर्फीले तूफान में फंसकर भारतीय सेना के सात जवान शहीद हो गए थे। इन जवानों की शहादत पर उन्हें Nagpur के शंकर विलास मंदिर कॉटन मार्केट परिसर में श्रद्धांजलि अर्पित की गई। इस श्रद्धांजलि कार्यक्रम में नीरजा पाटिल, आशा देशमुख, डॉक्टर अनुराग मिश्रा, सूरज बांते, प्रवीण भगत, संदीप माने, राकेश भोयर, संगीता दंडिगे, अर्चना लोहे, लीना पेशने, रोशनी महाजन, सोनाली खंडार, सारिनी सुखदेवे, निशा तितरमारे, प्रतीक्षा जाधव आदि उपस्थित थे। आज 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण Nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के पाँच बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 15 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। यह जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पांचपावली और प्रगति हॉल दिगोरी में उपलब्ध है।
प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष नाना पटोले के आह्वान पर Nagpur शहर जिला कांग्रेस कमेटी की ओर से शहर अध्यक्ष एवं विधायक विकास ठाकरे के नेतृत्व में संविधान चौक में उत्तर भारतीयों के संदर्भ में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा दिए गए वक्तव्यों के खिलाफ कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने शर्म करो मोदी आंदोलन किया। इस अवसर पर विधायक विकास ठाकरे ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा लोकसभा में ये कहना कि कांग्रेस पार्टी ने संपूर्ण देश में कोरोना फैलाया है, अत्यंत दुर्भाग्यपूर्ण है। ये महाराष्ट्र की जनता का घोर अपमान है। वास्तविक रूप से कोरोना से संपूर्ण विश्व में ही तीव्र हलचल मची हुई थी। उस दौर में नमस्ते ट्रंप कार्यक्रम आयोजित कर पीएम मोदी ने लाखों लोगों को एकत्रित करवाया था। उसी के माध्यम से देश में कोरोना का विस्तार हुआ। केवल ट्रंप का कार्यक्रम आयोजित करने के लिए ही हवाई यातायात को जारी रखा गया और हवाई अड्डे बंद नहीं किए गए, जिससे देश में कोरोना के मामलों और मौतों में तेजी से बढ़ोतरी हुई। कोरोना का संकट रहते हुए बिहार में विधानसभा चुनाव करवाए गए, वहां भी कोरोना विस्फोट हुआ। कोरोना के ऐसे ही दौर में कई राज्यों में भी विधानसभा चुनाव का आयोजन किया गया। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष नाना पटोले द्वारा 9 फरवरी को राज्य भर में कांग्रेस कार्यकर्ताओं से भाजपा कार्यालय के बाहर प्रदर्शन करने के आह्वान करने के बाद भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चा एवं भाजपा महानगर के कार्यकर्ता भाजपा के मंगलम टावर गणेशपेठ एवं धंतोली विभागीय कार्यालय के बाहर घंटों तक कांग्रेसियों के आने का इंतजार कर रहे हैं। इस संदर्भ में भाजपा कार्यकर्ताओं का चित्र साझा करते हुए पूर्व विधायक गिरीश व्यास ने आरोप लगाया है कि नाना पटोले की धमकी बेकार साबित हो चुकी है। भारतीय जनता पार्टी कामगार आघाड़ी Nagpur महानगर की ओर से भव्य निशुल्क ई श्रम कार्ड शिविर, हस्तकला कार्ड वितरण कार्यक्रम, बाल संगोपन योजना के फॉर्म फिलिंग, मतदाता पंजीकरण और मार्गदर्शन कार्यालय का उद्घाटन कार्यक्रम संपन्न हुआ। इस कार्यक्रम में गान कोकिला भारत रत्न लता मंगेशकर की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की गई। कार्यक्रम की अध्यक्षता जयप्रकाश गुप्ता ने की। उद्घाटक विधायक विकास कुंभारे, पूर्व विधायक गिरीश व्यास, राम आंबोलकर, जयसिंह कच्छवाहा, विलास त्रिवेदी, प्रमोद दिमोले, विलास त्रिवेदी, किशोर पालांदुरकर, श्याम चांदेकर, डॉक्टर सुभाष राउत, सुबोध आचार्य, किशोर उमरेडकर, कल्पक भानरकर, गजानन खापरे, राजेश हाथीबेड़, रेखा निमजे, बादल राउत, दिगंबर burdi, पुष्पा पाठरावे, कुसुम खापरे मुख्य रूप से उपस्थित थे। इस कार्यक्रम का प्रास्ताविक भाषण भाजपा कामगार आघाड़ी के शहर अध्यक्ष भास्कर पराते ने दिया। उन्होंने उपस्थित तमाम नागरिकों के सामने ई श्रम कार्ड, बाल संगोपन योजना, मतदाता पंजीकरण के बारे में जानकारी दी। विधायक विकास कुंभारे ने उपस्थित नागरिकों का मार्गदर्शन किया और कहा कि भास्कर पराते का जितना भी अभिनंदन किया जाए उतना कम है, क्योंकि सरकार योजना तो बनाती है पर नागरिकों तक पहुंचाती नहीं है। लेकिन भास्कर पराते ने पूरे शहर में अलग अलग स्थानों पर ई श्रम कार्ड शिविर का आयोजन कर सभी योजनाओं को नागरिकों तक पहुंचाया है।
गजल सम्राट जगजीत सिंह को उनकी इक्यासवीं जयंती पर अरविंद इंडो पब्लिक स्कूल ने आदरांजलि दी। होठों से छू लो तुम, कागज की कश्ती और मेरी जिंदगी किसी और की जैसे सदाबहार गीतों को गाने वाले गजल सम्राट जगजीत सिंह का जन्म 8 फरवरी 1941 राजस्थान के श्रीगंगानगर जिले में हुआ था। उन्होंने उस्ताद जमाल खान और पंडित छगनलाल शर्मा से संगीत की शिक्षा हासिल की थी। डीएवी कॉलेज से स्नातक की डिग्री ली और कुरुक्षेत्र से इतिहास विषय में पोस्ट ग्रेजुएशन किया। गायन के क्षेत्र में करियर बनाने के लिए वे 1965 में मुंबई आ गए। आर्थिक तंगी की वजह से उन्हें शुरुआत में फिल्मों और एल्बम के बजाय शादियों और पार्टियों में ही गाकर संतुष्ट रहना पड़ा। लेकिन 1976 में जगजीत सिंह और चित्रा सिंह ने अपना पहला एल्बम द अनफॉरगेटेबल रिलीज किया। इसके बाद उन्होंने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। उनके निधन के बाद 2014 में भारत सरकार ने उनके सम्मान में एक डाक टिकट जारी किया था। प्राचार्य राजेंद्र मिश्रा ने स्कूल की तरफ से उन्हें आदरांजलि दी। स्कूली विद्यार्थियों ने भी उन्हीं के गीत गाकर उन्हें आदरांजलि दी। चेयरमैन एवं पूर्व विधायक डॉक्टर आशीष देशमुख ने स्कूली बच्चों के उपक्रम की सराहना की। आज़ादी के अमृत महोत्सव वर्ष में महामेट्रो प्रशासन द्वारा विविध उपक्रम लागू किए जा रहे हैं। इसी के तहत महामेट्रो ने अपने सारे ट्रेनों में अमृत महोत्सव 75 रैपिंग की है। महामेट्रो प्रशासन द्वारा ट्रेन में की गई रैपिंग स्वतंत्रता संग्राम की याद दिलाती है। मेट्रो यात्री शशिकांत देशमुख ने इस बारे में प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि इस तरह की गतिविधियां लगातार चलती रहनी चाहिए। आशा पाटिल ने कहा कि इस तरह की पहल के माध्यम से नागरिकों में देशभक्ति की लहर फैल रही है। महामेट्रो ने आज़ादी के अमृत महोत्सव के अवसर पर विभिन्न गतिविधियों को अंजाम दिया है। जीरो माइल मेट्रो स्टेशन के पास के क्षेत्र में चालीस हजार वर्ग फुट के क्षेत्र में एक फ्रीडम पार्क की स्थापना की गई है। मेट्रो स्टेशन का नाम zero mile freedom park metro station भी रखा गया है। ये खूबसूरत पार्क शहर के विकास पर प्रकाश डालने वाला एक बेहतरीन उदाहरण है। Heritage walk T fifty five man battle tank यहाँ पर स्थित है। महामेट्रो प्रशासन द्वारा स्कूली बच्चों के लिए विभिन्न प्रतियोगिताएं आयोजित की गई है, जिसमें कई स्कूलों से छात्रों ने लोरी और कविता लेखन प्रतियोगिता में हिस्सा लिया। महावीर यूथ क्लब परिवार की अंगीकृत दक्षिण Nagpur शाखा द्वारा तरोड़ी टी पॉइंट वाठोड़ा स्थित अरिहंत पब्लिक स्कूल में निःशुल्क स्वास्थ्य जांच तथा जनजागृति शिविर का आयोजन किया गया। इस शिविर में डॉक्टर अचल कापसे, शुभांगी पोहरे तथा उनकी टीम ने उपस्थित लोगों को स्वास्थ्य संबंधी जानकारी देते हुए उनका मार्गदर्शन किया। 108 बच्चों और बुजुर्गों ने इस स्वास्थ्य शिविर का लाभ लिया। उनकी स्वास्थ्य जांच करने के पश्चात डॉक्टरों द्वारा उन्हें परामर्श दिया गया और औषधियां भी वितरित की गई। शिविर का संयोजन तथा आभार प्रदर्शन महावीर यूथ क्लब दक्षिण Nagpur के अध्यक्ष सिद्धांत नखाते ने किया। कार्यक्रम की सफलता के लिए सचिव गौरव शाहकर, दर्शन जाम्भोरे, प्रदीप सवाने, श्रुतेश सातपुते, अरिहंत पब्लिक स्कूल के अध्यापक मेघा बांते, रूपाली मोहड़, अश्विनी चंदन बावने, करिश्मा विश्वकर्मा, मयूरी कश्यप, करण वर्मा, रजनी अग्रवाल तथा परिसर के नागरिक संगीता मानापुरे, श्यामराव बांते एवं प्रभाकर वाघ ने प्रयास किया।
भारत रत्न स्वर सम्राज्ञी स्वर्गीय लता मंगेशकर को प्रधानमंत्री आवास योजना मित्र परिवार की ओर से तरोड़ी में श्रद्धांजलि अर्पित की गई। प्रमुखता से सर्वमानव संघ के संस्थापक अध्यक्ष सुभाष कोटेचा, प्रीतम बोकड़े, अक्षय बेलसरे, राहुल केदार, नितिन बिजवे उपस्थित थे। सैकड़ों की संख्या में महिलाओं और पुरुषों ने मोमबत्ती जलाकर तथा पुष्प समर्पित कर लता मंगेशकर को श्रद्धांजलि अर्पित की। इस अवसर पर कई मान्यवरों ने अपने विचार व्यक्त किए। कोटेचा ने कहा कि भारत रत्न लता मंगेशकर ने अपने जीवन में एक बहुत बड़ा उदाहरण प्रस्तुत किया है। कम शिक्षा होने के बावजूद स्वर के माध्यम से पूरे विश्व में अपना तथा भारत देश का नाम रोशन किया है। अतः पढ़ाई में कमजोर होने से कोई नुकसान नहीं होता। अगर हमारे में अन्य कोई दूसरी प्रतिभा हो, फिर भी हम अपने देश की सेवा कर सकते हैं, देश का नाम रोशन कर सकते हैं। इस अवसर पर संजय बेलसरे, पारस पगाड़े, ओम प्रकाश भंडारकर, ऋषिकेश काले, प्रदीप चौधरी, जी एस राउत, रविंद्र तायडे, प्रशांत बोरकर, शरद समृत, शैलेश देशमुख, नाभा मन्ना, नितिन बंड, कांचन सतफले, अनिकेत मोहिते, प्रमोद ढवली, दीपक गोसावी, जयश्री बोकड़े, डिम्पल पगड़े, वीणा डोमड़े, विद्या देशमुख, कविता तायडे आदि उपस्थित थे। श्री चंद्रप्रभु दिगंबर जैन मंदिर ट्रस्ट, कुंभारपुरा, बड़कस चौक, महल, nagpur में भगवान के माता पिता बनने का सौभाग्य मिलने पर गोद भराई और सम्मान किया गया। भारतवर्षीय दिगंबर महासभा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष सुमत लल्ला जैन ने इस बारे में जानकारी दी। दरअसल भगवान आदिनाथ बड़े बाबा का पंचकल्याण महामहोत्सव होने जा रहा है। आचार्य श्री विद्यासागर जी महाराज एवं मुनि महाराज आर्यिका माता जी सत्संग विराजमान है। इस महोत्सव में भगवान के माता पिता बनने का सौभाग्य nagpur नगर के परम सहयोगी हितेश शुभचिंतक दानवीर संतोष कुमार जैन ठेकेदार और उनकी धर्मपत्नी आशा जैन को मिला। रात को साढ़े आठ बजे माता मरुदेवी की गोद भराई हुई। इस अवसर पर चंद कुमार चौधरी, निर्मल कुमार मोदी, दिनेश जैन, सोनू मोदी, सुरेंद्र जैन, कलकत्ता वाले आदि जैन समुदाय के श्रद्धालु उपस्थित थे। महाराष्ट्र ज्येष्ठ नागरिक महासंघ की सूचना के अनुसार राज्य सरकार के पास वरिष्ठ नागरिकों की कुछ मांगे प्रलंबित हैं। इन मांगों की ओर सरकार का ध्यान आकर्षित करने के लिए अपनी मांगों के प्रति सजग लोक मंच ज्येष्ठ नागरिक मंडल महालगी नगर का एक प्रतिनिधि मंडल विधायक मोहन मते से मिला। उन्हें वरिष्ठ नागरिकों की मांगों से अवगत कराया गया। विधायक मते ने वरिष्ठ नागरिकों को आश्वस्त किया कि वे सदन में वरिष्ठ नागरिकों की मांग रखने का प्रयास करेंगे। इस अवसर पर अध्यक्ष रमेश जांगड़े, सचिव डॉक्टर दीपक शेंडेकर, कोषाध्यक्ष कैप्टन प्रभाकर विंचुरकर, ज्ञानेश्वर टोंगे, विठ्ठलराव धोटे, लक्ष्मीकांत जुमड़े, दिलीप गायकवाड़, पद्माकर गोटे, नासरे आदि उपस्थित थे। लोकमंच ज्येष्ठ नागरिक मंडल अन्य जनप्रतिनिधियों से भी मिलकर वरिष्ठ नागरिकों की मांगों को पूरा करने के हेतु ज्ञापन सौंपेंगे। ये जानकारी मंडल के सचिव डॉक्टर दीपक शेंडेकर ने दी।
Nagpur महानगर पालिका की ओर से बुधवार को 10 प्रतिष्ठानों के खिलाफ कार्रवाई की गई और पैंसठ हजार रुपए का जुर्माना वसूल किया गया। एनडीएस दस्ते ने हनुमान नगर जोन के अंतर्गत गणेश नगर नरसाला में कैलाश सोमकुंवर के खिलाफ कोविड नियमों का उल्लंघन करने पर कार्रवाई की और उनसे दस हजार रुपए का जुर्माना वसूला। इसी तरह गांधी बाग जोन के अंतर्गत मेन मार्केट महाल में राजेश अडबड़िया, बजेरिया में राजेंद्र चरडे और अर्चना के खिलाफ कोविड नियमों का उल्लंघन करने पर कार्रवाई की और बीस हजार रुपए का जुर्माना वसूला। इसी तरह आशीनगर जोन के अंतर्गत ऑटोमोटिव चौक में केएमसी मैरिज लॉन और श्री पंजाब लॉन के खिलाफ कोविड प्रोटोकॉल का उल्लंघन करने पर कार्रवाई की गई और पंद्रह हजार रुपए का जुर्माना वसूल किया गया। प्रतिबंधित प्लास्टिक बैग का इस्तेमाल करने वाले दुकान प्रतिष्ठानों के खिलाफ मनपा ने कार्रवाई अधिक कठोर कर दी। महाराष्ट्र सरकार द्वारा प्रतिबंध लगाए जाने के बावजूद प्लास्टिक बैग का इस्तेमाल बड़े पैमाने पर किया जा रहा है। इसकी खबर मिलते ही मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी के निर्देशानुसार उपद्रव खोजी दल ने कार्रवाई तेज कर दी है। मनपा आयुक्त के निर्देशानुसार मार्केट, दुकान, सब्जी बाजार में प्लास्टिक बैग के सामान देने वाले दुकानों के खिलाफ कार्रवाई की गई और जुर्माना वसूल किया गया।
तो nagpur HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews। नमस्कार।